दोस्तों, वंदे मातरम। बॉक्स ऑफिस पर इस समय बॉलीवुड की हालत बिल्कुल भी ठीक नहीं है। आने वाली Raksha Bandhan के त्यौहार पर 11 तारीख को दो बड़ी बॉलीवुड की फिल्में दो दिग्गज सितारों की रिलीज होने वाली हैं, जिनका कि आपस में क्लैश होने वाला है। Laal Singh Chaddha, जो कि पहले केजीएफ के साथ रिलीज होने वाली थी, उसकी रिलीज को पोस्टपोन करके 11 अगस्त किया गया था। इसके बाद ये एक सोलो रिलीज मानी जा रही थी, लेकिन अक्षय कुमार ने आमिर खान को झटका देते हुए 11 अगस्त को ही अपनी मूवी Raksha Bandhan का ऐलान कर दिया और अब ये दोनों मूवीज साथ में रिलीज होंगी। ये बात पहले भी कई बार देखी गई है कि जब भी दो बड़े बैनर की मूवीज़ या दो बड़े सितारों की मूवीज़ साथ में रिलीज़ होती हैं तो इसमें फ़ायदा किसी को भी नहीं होता, बल्कि दोनों को ही घाटा होता है। अब ऐसे में जब आमिर खान और अक्षय कुमार आमने सामने हैं तो सीधी सी बात है, कुछ ना कुछ बातें तो होनी ही थी। वैसे भी जो इस समय समय चल रहा है उसमें आमिर खान की मूवी का बज़ कहीं से कहीं तक भी बनता हुआ दिखाई नहीं दे रहा है। हालांकि बज़ तो Raksha Bandhan के लिए भी नहीं है, लेकिन जो बजट Laal Singh Chaddha का है उसको देखते हुए ये कहना थोड़ा सा मुश्किल था कि ये मूवी कैसे परफॉर्म करेगी। हालांकि 11 अगस्त को अब जो क्लैश होने वाला है उसके बाद ये बात तो तय है कि कलेक्शन उतना ज़्यादा नहीं जा पाएगा। लेकिन अब ऐसे में खबर ये निकल कर आ रही है कि भाई आमिर खान ने एक ऐसा दांव चला है जिसमें कि खिलाड़ी कुमार फंस सकते हैं और उनकी मूवीज़ को थोड़ा बहुत घाटा रिलीज़ के पहले ही हो सकता है। 11 अगस्त को बॉक्स ऑफिस पर बवाल होने वाला है। उस दिन बॉलीवुड के दो बड़े सितारे आमिर खान और अक्षय कुमार की फिल्में रिलीज होने वाली हैं। आमिर की Laal Singh Chaddha के साथ अक्षय की Raksha Bandhan सिनेमाघरों में रिलीज होगी। अभी तक साउथ सिनेमा की फिल्मों के सामने पिट रहे बॉलीवुड के लिए इस साल का ये पहला मौका होगा जब बॉलीवुड की दो बड़ी फिल्में बॉक्स ऑफिस पर एक दूसरे के सामने होंगी। ऐसे में दोनों की टक्कर के बीच फिल्म इंडस्ट्री को फायदा होगा या नुकसान, ये तो आने वाला समय बताएगा। लेकिन अभी तक की रेस में आमिर लीड करते हुए नजर आ रहे हैं। बॉक्स ऑफिस पर कमाई की लड़ाई में एक कदम आगे निकलते हुए आमिर खान ने देश के सबसे बड़े मल्टीप्लेक्स चेन पीवीआर सिनेमा के साथ करार किया है। इसके तहत पीवीआर सिनेमा की पैंसठ परसेंट स्क्रीन पर Laal Singh Chaddha को दिखाया जाएगा। इतना ही नहीं, मल्टीप्लेक्स चेन को अपने सारे प्राइम टाइम शोज और टॉप स्क्रीन को Laal Singh Chaddha के लिए बुक रखना होगा। इस तरह पीवीआर सिनेमा को आमिर की फिल्म की रिलीज के बाद से करीब दो हफ्ते तक प्राइम शोज उसके लिए रिजर्व रखना होंगे। ऐसे में अनुमान लगाया जा रहा है कि इस करार से अक्षय कुमार को सीधा सीधा नुकसान होगा। सभी जानते हैं कि पीवीआर सिनेमा देश का सबसे बड़ा मल्टीप्लेक्स चेन है। देश के कुल मल्टीप्लेक्स का करीब पचपन फीसदी हिस्सा उसके पास है। फिलहाल अपने देश में पीवीआर के आठ सौ छियालीस स्क्रीन हैं। इस साल आइनॉक्स के मर्ज होने के बाद इसकी स्क्रीन की संख्या बढ़कर पंद्रह सौ के ऊपर हो चुकी है। ऐसे में पैंसठ फीसदी स्क्रीन Laal Singh Chaddha को मिलने के बाद Raksha Bandhan के हिस्से में पैंतीस फीसदी स्क्रीन ही आएंगी। इस तरह देखा जाए तो लड़ाई से पहले ही आमिर ने जंग जीतने की शुरुआत कर दी है। यदि फिल्म अच्छी हो तो सारा खेल स्क्रीन की संख्या पर निर्भर कर जाता है। जिस फिल्म को जितनी ज़्यादा स्क्रीन मिलती है उसकी कमाई उतनी ज़्यादा होती है। बॉलीवुड हंगामा की रिपोर्ट के मुताबिक आमिर ने पीवीआर के साथ पार्टनरशिप करी है। इसके तहत उनकी फिल्म को भारत में पीवीआर के मल्टीप्लेक्स में सबसे ज़्यादा जगह मिलने जा रही है। अक्षय कुमार की फिल्म Raksha Bandhan के मुकाबले Laal Singh Chaddha एक अर्बन फिल्म है, इसलिए पीवीआर में इसे ज़्यादा स्क्रीन्स दी जा रही हैं। वहीं Raksha Bandhan के मेकर्स अपने टारगेट ऑडियंस को समझते हुए टायर टू और थ्री शहरों और कस्बों में फोकस कर रहे हैं।
वहाँ सिंगल स्क्रीन थिएटर पर बड़े पैमाने पर फिल्म दिखाने की तैयारी की जा रही है और इस तरह के मल्टीप्लेक्स में Laal Singh Chaddha और सिंगल स्क्रीन पर Raksha Bandhan दिखाए जाने से दोनों फिल्मों को प्रॉफिट होगा। देखा जाए तो अपने देश में आबादी के हिसाब से सिनेमाघरों की संख्या बहुत कम है। भारत में आज भी प्रति 10 लाख लोगों पर 8 से 10 सिनेमाघर ही हैं। इसके मुकाबले चीन में 37 और अमेरिका में 124 सिनेमाघर हैं। भारत में स्क्रीन की संख्या करीब 10,000 है। इसमें 3,000 मल्टीप्लेक्स हैं। इसमें पीवीआर और आइनॉक्स की आधी हिस्सेदारी है। भारत के मुकाबले चीन में 4 गुना यानी कि करीब 45,000 सिनेमाघर हैं। यही वजह है कि चीन में रिलीज होने वाली भारतीय फिल्में अपने देश के मुकाबले ज़्यादा कमाई करती हैं। कोरोना काल में सबसे ज़्यादा कहर सिनेमाघरों पर ही टूटा है। इनकी संख्या में गिरावट के कई कारण हैं। ज़मीन की आसमान छूती कीमतें, सिनेमाघरों में सफाई और सुविधाओं का अभाव, मनोरंजन टैक्स की ऊंची दर, टेलीविजन, ऑनलाइन वीडियो और ओटीटी प्लेटफॉर्म प्रमुख हैं। टूरिंग टॉकीज को सबसे अधिक नुकसान इंटरनेट ने ही पहुंचाया है। ऐसा माना जा रहा है कि दोनों फिल्मों के टारगेट ऑडियंस अलग होने की वजह से कमाई पर प्रभाव नहीं पड़ेगा, बल्कि दोनों फिल्में अपनी क्षमता के अनुसार अच्छी कमाई कर सकती हैं। ओपनिंग डे पर दोनों फिल्मों की कमाई Yash starrer film K G F chapter two के आंकड़े को छू सकती है। इस फिल्म ने पहले दिन करीब चौवन करोड़ रुपए का कारोबार किया था hindi सर्किट में। यदि आमिर खान की Laal Singh Chaddha ने 30 करोड़ रुपए और अक्षय कुमार की Raksha Bandhan ने 20 करोड़ से 25 करोड़ की भी ओपनिंग कर ली, तब जाकर दोनों फिल्में मिलकर यश की फिल्म के आसपास पहुंच पाएंगी। वैसे इसके आसार बहुत कम हैं। बॉलीवुड की फिल्मों का अभी तक ओपनिंग कलेक्शन अधिकतम 15 करोड़ तक ही पहुंच पाया है। आखिर में आपको यही बता दूं कि आमिर खान प्रोडक्शंस, वाईकॉम 18 स्टूडियोज और पैरामाउंट पिक्चर्स द्वारा निर्मित फिल्म Laal Singh Chaddha में आमिर खान, करीना कपूर खान, नागा चैतन्य और मोना सिंह अहम भूमिकाओं में। फिल्म का डायरेक्शन अद्वैत चंदन ने किया है। Film Laal Singh Chaddha Hollywood film Forrest Gump की रीमेक है। इसमें टॉम हैंक्स ने मुख्य भूमिका निभाई थी। यह फिल्म साल उन्नीस सौ चौरानवे में रिलीज हुई थी। इस अमेरिकी कॉमेडी ड्रामा फिल्म का निर्देशन रॉबर्ट जेनिस ने किया था। वहीं आनंद एल राय के निर्देशन में बनी अक्षय कुमार भूमि पेडनेकर स्टार Raksha Bandhan में सहेजमीन कौर, दीपिका खन्ना, सादिया खातिब और स्मृति श्रीकांत ने अहम भूमिका निभाई। इनके साथ ही अभिलाष थपलियाल, नीरज सूद और सीमा पाहवा जैसे कलाकारों ने भी इसमें अहम किरदार निभाए हैं। इस फिल्म की कहानी एक भाई और उसकी चार बहनों के आसपास घूमती है, लेकिन बॉलीवुड में ये हमें ज़रूर पता चल जाएगा कि बॉक्स ऑफिस पर 11 अगस्त को ऑडियंस किसके आसपास घूमने वाली है। आपको क्या लगता है इस टक्कर में कौन जीतेगा या फिर दोनों ही हारेंगे? मुझे comment करके ज़रूर बताइएगा। मेरे इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।